हलो बच्चों क्या हाल चाल आपके कैसे हैं आप देखो हमने बेसिक अकाउंटिंग टर्म्स के अंदर में जितने भी इंपोर्टेंट टर्म्स हमारे अकाउंट्स में यूज होते हैं उनके बारे में हमने डिसकेशन कर लिया है मैंने पिछली क्लास में आपको कैपिटल लाबलिटी और जो हमारा इंकम होता है हमने उसको इंडिफ्स मिनिंग में लेकर आया थे मैंने आपको बताया था अकाउंट्स काम करता है डवल एंटरी सिस्टम पे डवल एंटरी का मतलब होता है डूल अस्पेक्ट एक जब कुछ आएगा जाएगा वो बताना और साथे उसके रिजन को भी बताना तो ये बाते हमने पिछली क्लास में सबजना शुरू किया था आज उसके अप्लिकेशन दुबारा देखेंगे बच्चे आज देखेंगे और आज से तो ओनवर्ड सारी बात हम यही स्टेडी करेंगे आज के जो हमारी कलास है ना वो है आपका जनल एंट्री को लेकर जनल एंट्री सरी जनल एंट्री क्या होता है मेरे बच्चे आप मेरे बात सुनो ध्यान से आप हिंदी बोलते हो मैं हिंदी बोलता हूँ आप इंगलिश बोलते हो मैं इंगलिश बोलता हूँ आप आप तमिल बोलत आप भजबूरी बोलतों, बहुत सारी भाषाइं हमारी है, जो हम बोलते हैं, वो एक language है बच्चे जिसमें हम अपनी बातों को interpret करते हैं, उसी तरह के से, बिजनिस के अंदर में जितने सारे transactions होते हैं, financial transactions, उन financial transactions को बोलने का, बताने का एक language है, उस language को हम कहते हैं, आपका यहां पर general entry, जहां से शुरुआत करेंगे, तो मैं आज आज आपको accounting में बोलना कैसे सिखा जाएगा, बोलना कैसे सिखा जाएगा, वो बाते मैं आपको यहां पर बताऊंगा, आपको बिलकुल दिमाग शांत रखना है, और अभी अगले तीन-चा चार क्लास तक मैं बोलूँगा, उतने ही मैं अपने आपको limit रखना है, हाँ जब चार क्लास के बाद जिखा जहां देखना है, जो पुछना है, पुछो अपने दिमाग से, वो सारी बाते अपने आप दिमाग बेटने शुरू हो जाएंगे, आई जड़ा, मैं आपको general entry के आने के पहले आपको क्या करना होगा दो वर्ड समझने पडएंगे, मेरा बच्चे एक वर्ड आपका होता है देविट, रही है पर यहाँ पर ऐपके पास है एक देविट और दूसरा करेड़, सरी डेविड क्रेट क्या है देखो मैं आपसे आपको अगर बताओं कि डेविड क्रेट का क्या मतलब होता है तो मुझे ध्यान देना मैं आपको बताओं यहां पे दो नाम आज मैं दो नाम को पकड़ूँगा एक नाम मेरा एसेट से एक नाम मेरा एसेट से और एक नाम मेरा एकस्विन से एक नाम मेरा एकस्विन से इन दोनों को अगर मैं इंक्रीज करूंगा अगर हमारे बिजनेस में इन दोनों में से कोई भी नाम अगर आपका इंक्रीज होता है तो इंक्रीज होने को हिंदी में क्य बोलते हैं बढ़ना बोलते हैं न कि या हमारा इतना बढ़ गया English में क्या बोलते हैं increase हो गया increase हो गया पर बचे उसी तरीके से accounting में accounting में जब यह दो नाम बढ़ेंगे न तो हम इनको बोलेंगे आपका debit हो जाना debit आपका ध्यांदना मैं बात कह रहा हूँ, मैं आपको इस दो वर्ड का मिनिंग समझा रहा हूँ, इस दो वर्ड का क्या मतलब होता है, फिलाल इन दो वर्ड को मैं इनके उपर सी बता रहा हूँ, अगर हमारे बिजनेस में कोई भी assets या कोई भी expense increase करेगा, तो आप उसको increase नहीं बोल हो गया, तो आप कहना कि यह हम क्या करेंगे जी, create आपका हो गया, सुननो मेरे बात, assets और expense, आप कोई भी नाम लो ना, जरा बताओ हमने assets का मतलब क्या बताया था, सिर्छ जिसका benefit आपको future में मिलेगा, जैसी कि बताओ जरा आपका machine हो गया, building हो गया, furniture हो गया, आपका data हो cash हो गया, bank हो गया, कुछ भी मेरे बच्चे, कोई भी assets अगर increase करेगा, तो हम accounting में कहते हैं कि वो debit आपका हो गया, debit हो गया, और इन में से कोई भी चीज अगर आपका decrease करेगा, तो आप कहे दिना, create हो गया, या दखना, मैं बार बार कह रहा हूँ कि हो सकता है कि कुछ लोग जो अर्स समाजिक तत्व होते हैं, जो बदमाश लोग होते हैं, कुछ अलग-अलग बाते आपको बताएंगे, लेकिन अभी आप उनके बारे में नहीं सुनना, बस मेरी बात समझना, मैं आपको बहुत गहराई तक आपको लेके चलना हूँ, आपको इतना master बना दूँगा आपके सामने कोई खड़ा नहीं हो सकता है, देखो ना, हमने कहा कि assets और expense, अगर ये increase कर गया, तो मैं क्या करूँगा, डेविट करूँगा, और decrease तो क्या, क्रेट करूँगा, कोई भी बात कर लो, कोई भी expense आपका, आप देखो ना, for example, लिखे मेरे साथ यहाँ पे, example number one आ गया, तो क्या बोलेंगे, सर्म मशीन एसेट से increase करना डेविट किया जाएगा, आप कहा देना कि यह डेविट हो गया, मतलब, increase in machine, इतना word यूज़ करने के बजाए, बोल देना, machine डेविट हो गया, ठीक है ना, अगर मानलो कहता है, कि आपका increase हो रहा है, लिखते चलो आप बिजनेस का, आपका firm का नाम है, तो इनकी accounting कर रहें बच्चे, अगर आपका, इनका cash बढ़ जाएगा, तो क्या बोलेंगे जी, हमने debit करना है, debit हो गया, अगर मानलो increase हो रहा है, क्या in furniture, अगर इनके पास जो furniture है, वो बढ़ गया, सर कैसे बढ़ जाएगा, purchase किया होगा, अ तो अगर financial हमारा increase करेंगा, तो हम क्या करेंगे, debit करेंगे, और भी नाम बताओ ना, बस मुझे आज तो समय बरबात करना, आपका, आप मताओ, increase हो गया, क्या जी, bank में, आपका bank में जो पैसा पढ़ा हुआ है, bank में जो पैसा पढ़ा हुआ है, increase कर गया, तो आप क्या बोल होते हैं डेटर्स मतलब क्या जिन से हमें पैसा लेना है यह बात में पहले आपको समझा चुका हूँ अगर डेटर्स रेंट इंक्रीज क्या तो हम क्या करेंगे डेट करेंगे मैंने कहा ना मैंने कहा ना अभी आप ज्यादा दिवाग मत लगा ना कोई भी दोनों चीज में इंक्रीज होगा तो accounting language में उसको हम increase या बढ़ना नहीं बोलते हम उसको बोलते है डेविट हो जाना आपका कहता कि आपका माल लो increase आपका हुआ जी increase हुआ in salary अगर salary माल लो increase हुआ तो हम क्या करेंगे आपका डेविट करेंगे हम डेविट करेंगे और मुझे बताओ अगर मानलो increase हुआ increase हुआ commission हमने कोई commission पे किया तो मुझे बच्चे commission जो expense हुआ हमारा बढ़ गया तो हम क्या करेंगे debit करेंगा अपका मानलो हमने depreciation चार्ज किया मैं यह वाट भी पहले बता चुका हूँ अगर मानलो depreciation चार्ज किया जिस value को यूज कर लिया मेरा expense होता है तो depreciation का बढ़ना भी क्या किया जाएगा debit किया जाएगा अभी बस इतना समझो कि assets expense बढ़ गया तो कोई accounting वाला बंदा मिलेगा तो बोलना कि हमने debit किया और जड़ा आजाओ और जराजा कुछ मुझे और समझाने का मन कर रहा है मानलो कहता है कि increase in purchases मैं वही वर्ड यूज कर रहा हूँ जो अभी तक वर्ड हमने discussion किया हुआ पहले purchases का मतलब क्या होता जी raw material का purchase करना raw material जो आपने purchase किया हमारा expense होता है raw material purchase करना हमारा expense होता है और इसका increase होना हम क्या करेंगे जी तो debit करेंगे आपका debit करेंगे अच्छे बताओ मानलो आप और कुछ नाम लो मानलो कहता है increase in bad debts increase in bad debts याद किजे हमने bad debts का मतलब क्या बताया था bad debts का मतलब होता है आपका मतलब जो पैसा डूब गया हमने जो goods बिजा था डेटर्स को अगर डेटर ने time payment नहीं किया तो पैसा डूब गया हम उसे क्या बोलेंगे आपका increase in balance यानि कि आप यहां बोलेंगे जी debit ये सारे मेरे बच्चे debit किये जाएंगे तो याद खना कोई भी assets हो दुनिया का या कोई भी expense हो अगर आपके business में बढ़ेगा तो आप इसको debit करेंगे और मेरे बच्चे ठीक उल्टा ठीक उल्टा अगर increase के बदले में मान लो मान लो आपका decrease होता है मान लो ये decrease कर दूँ क्या मैं एक काम करूँ चलो लिक दे आप कैसे change करूँगा कोई बात नहीं आप ऐसी कर लो जरा मुझे बताओ मुझे बताओ अगर आपका machine लिखेंगे example number 3 example number 3 लिखेंगे आप यहां पर अगर आपका decrease होता है अगर आपका decrease होता है इन machine बताओ जरा machine की value decrease कर गई देखो ना देखो ना machine assets है decrease करने को अकाउंट्स में क्या बोलेंगे क्रेड करेंगे यह language है increase करना decrease करना तो डेविट और क्रेड वर्ट समरी पर जन करते हैं cash increase क्या तो डेविट बच्चे और cash अगर मानलो decrease कर गया decrease in cash बताओ cash का decrease करना क्या करेंगे क्रेड करेंगे हैना आपको इसको दिमाम बेठा लेना आज की class में अगर मानलनो furniture बढ़ गया तो डेविट किया अगर फनीचर आपका decrease कर गया decrease in furniture अगर decrease किया तो क्या करेंगे च्रेड सर बैंक से पैसा कैसे कम हो जाएगा क्यों आपके ममी पपा बैंक से पैसा निकालते नहीं क्या ने निकालते हैं क्या सर निकालते हैं तो बैंक में जो पैसा अगर उसमें से निकाल दिया गया तो कम हो जाएगा तो हम अकाउंटिंग में क्या बोलेंगे क्रेड कर दिया आपक कहता हूं कि decrease हो जाए रेंट यानि कि जो आपका expense है अगर वो decrease कर जाए तो हम क्या करेंगे क्रेड करेंगे क्रेड करेंगे ठीक ना यह दो को salary बढ़ना debit तो decrease जो होगा salary में उसको हम क्या करेंगे आपका क्रेड करेंगे बात समझमारी है सर हाँ सर आप देखो increase in commission आपने debit किया तो decrease in commission अगर commission मतलब कोई भी expense अगर कम होगा तो हम क्या करेंगे क्रेड करेंगे है ना आगे बढ़ना depreciation का बढ़ना debit होगा तो मुझे अगर decrease होता है depreciation अगर depreciation कम होता है तो हम क्या करेंगे क्रेड करेंगे सरी कैसे कम होगा मैं आगे बताऊंगा फिलाल लिखो न अगर हमने पर्षेज किया इन क्रेज इन पर्षेज देबिट अगर आपका डिक्रेज होता है इन पर्षेज पर्षेज अगर आपका डिक्रेज होगा मतलब रौ मेट्रिकल कम होगा तो हम इसे क्या करेंगे क्रेड करेंगे बाते अब आपके दिवाँ में बैठने शुरू हो गई हैं आप ध्यान देखना कोई बाहर वाला पूछ दे कि ये डेविट क्रेड क्या है तो आप उनको कहना कि हमारे अकाउंट्स में एक अकाउंटिंग एक लेंग्वेज है उस लेंग्वेज के अंदर में हम लोग क्या करते हैं एसेट्स और एक्स्पिन्स के बढ़ने को हम डेविट करते हैं और आपका ये जो आपका एसेट्स एक्स्पिन्स कमोना हम क्रेड करते हैं इतनी बात समझ मागई सर हां सर हां ये तो बाप सर ठीक है लेकि बताओने सर जर्नल एंट्री क्या होता है आप जड़ा पहले हमने इस वर्ड का मिनिंग समझ लिया इस वर्ड का मिनिंग और भी आगे बात निकलेंगे मेरे बच्चे मैं पहले इनको मिटा के और आपको General Entry करने का तरीका समझाता हूँ अभी बात में फॉर्मेट की नहीं करूँगा मैं बहुत जशाथा फॉर्मेट मिनी जाना चाहता बस आपको समझाना चाहता हूँ कि General Entry जो होता हूँ कैसे बनाए जाती है ये देखो मैं प्रहे लिख दूँ हमने भी बताया था मैं भूल गे जड़ा बताओ कि हमारा जो assets होगा और जो हमारे expenses होंगे expenses होंगे जड़ा बताओ यह दोनों अगर increase किया increase तो हम क्या करेंगे बच्चो किस नाम से पुकारेंगे sir debit हमने इसको debit किया और अगर अगर यह नाम मानलो decrease हो गया अगर यह नाम कम हो गया तो हम किस नाम से पुकारेंगे sir credit करना आपका तो इनका बढ़ना डेविट और घटना credit होगा यह मैंने अलग स्रीक दिया क्योंकि अब मैं आपको general entry सिखाता हूं याद खना general entry में आने के पहले मरे बच्चे आपको double entry system का मतलब अब तरीके से समझ में आ जाना चाहिए dual aspect एक क्या आया क्या गया वो बताओ और दूसरा उसके पीछे का region आपका आए मैं आपको दिखाओ यह काम कैसे करेगा अब शुरू करेंगे आप लिखने लिखेंगे मेरे साथ यहां पर लिखेंगे आप यहां पर heading डालेंगे make general entries कहता है कि make general entries आपको entries बनाना है in following cases in following cases जो cases मैं आपके सामने रख रहा हूं इन cases में बच्चे आपको entry पास करना है कि आखे entry आप कैसे बनाएंगे ठीक न यहां देखना assets expense का बढ़ना debit होगा और इनका घटना create होगा ठीक न अब देखो मैं क्या करूँगा देखो जड़ा लिखेंग आप यहां पर इसके अंदर में example number one आपका example number one अच्छा यह entries किसके book में कर रहे हैं तो आप लेखना यहां पूरी बात लेखो in the book of firm हम बात firm के book में कर रहे हैं मरबचे पूरा accountancy जो आपको सिखा रहा हूँ वह एक business के लिए सिखा रहा हूँ वह business अगर एक firm है तो firm के लिए company तो company के लिए तो आप ध्याना कभी भी आप किसी businessman यानि कि मालिक के लिए आप कुछ भी नहीं पर रहे हो आप उस firm उस company के लिए study कर रहे हो तो आव जड़ा मैं बता हूँ कि entry जो होगा in the books of firm कैसे बनेगा in the books of firm आपका सुनो द्यान से देखो मैं कुछ English में लिख रहा हूँ पहले आपका English में कहता है कि यहां पर firm आप मेरे साथ लिखेंगे purchased firm purchased purchased कहता है कि machine machine costing rupees costing rupees one lakh one lakh and and paid in cash and paid in cash and paid in cash and paid in cash मेरे बच्चे कहता है कि आप धान देना यहां पर firm ने एक machine purchase किया और machine purchase करने के बाद उसका payment उसने cash में कर दिया मेरे बच्चे दो double entry system में वो दो नाम हमें यहां पर पहचानने हैं जिनके बीच में transaction आपका हो रहा है तो जिरा चेक करो यहां पर हुआ क्या यह देखो आप आपने जब machine purchase किया और आपने payment कर दिया cash में तो जिरा बताओ कि firm के पास firm के पास क्या आया बताओ firm का क्या बढ़ा सर मशीन बढ़ गया सर मशीन पर से जवाना सर तो मशीन बढ़ गया मतलब मैं लिख रहा हूँ आपको आप बहुत चोटे बच्चे आज की class में सारी बाते में आपको समझाऊंगा थोड़ा बड़े हो जब फिटों मैं बहुत दौट लगाऊंगा देखो firm ने क्या क्या firm का machine बढ़ गया बचे तो मैं प्लस करते हूँ देखाऊंगा बताओ firm में machine कितने का आया वन लेक रुपीज का वन लेकर ठीक है चलो मान लो firm ने क्या किया जी आप दुकान में गये और आप दुकान में जाकर एक आपने machine प्रशेज कर लिया machine कितने का है वन लेकर तो मानता हूँ machine आपके पास आ गया लेकि बताओ ना machine जब आया तो firm से गया क्या firm ने क्या पे किया sir cash बे किया गल्द जो डी बोलना हूँ क्या अरे कहतो हुग है की machine जो provide किya उसका payment आपने प्रशेज में किया है तो अगर मैंने machine phledge किया और cash में payment किया तो में मुने बताओ ने बताओं लेकिन cash मेरे पास से चला गया कितना cash चला गया होगा वन लैक का अव्यस बात है जितने का machine procedure के उतने इतो तो cash जाएगा याँ ढएखना आज ही class में कोई if और आपके डिमाग में नहीं आएगा कि सर ये होगा तो क्या करेंगे वो होगा तो क्या करेंगे ये विश्वरभ Manduki बात है बच्चे आज तो हम अभी सीखना शुरूर किये हैं और कोई भी चीजब हम सीखते हैं तो उसमें इफ और दिमाग में नहीं आने देते हैं सिर्फ विश्वास करते हैं कि जो आदमी आपको सिखा रहा है वो आपसे बड़ा है वो पक्का है और cash में payment किया तो machine आया और cash चला गया बच्चे देखो ये machine का बढ़ना cash का घटना ये तो ordinary language है ये हम और आप जानते हैं मुझे इस बात को accounting में दिखाना है accounting में देखो मैं क्या करूँगा जल्दी से बताओ इस दों में कौन सा नाम बढ़ रहा है sir machine बढ़ रहा है आप बत तो assets का बढ़ना क्या करोगे आप debit करोगे तो पता मैं entry क्या करूँगा देखो मैं इसके journal entry बना रहा हूँ मैं accounting में क्या करूँगा मैं लिखूँगा यहां पे machine machine और आगे में मैं account लगा दूँगा तो आगे में account क्यों लगाओगे इसका region आगे बताओँगा बट याद रखना जितने भी नाम आप accounts में यूज करोगे जरनल एंट्री के अंदर में उसके आगे account नाम लगाना region क्या है आगे बताओँगा तो machine account अब जला बताओँगा मशीन बढ़ा की कम हो गया तो आपको debit करना होगा यानि कि आप इसके आगे क्या करेंगे लिख देंगे debit debit ज मुझे जब machine आया ना तो cash चला गया आपके पास से देखरो cash चला गया मुझे बताओ cash जो हमारे हाथ में था वो भी हमारा क्या था सर वो assets था सर कैश भी हमारा assets था आपने सर बताया तो था सर कि जितने चीजें हमारे पास आज हैं जो हमें आगे benefit दे सकते हैं सब हमारे assets होते हैं चैया वो cash हो bank हो furniture auditors कुछ भी आपका तो जो cash हमारे पास था मेरे बच्छे वो भी हमारा assets होता है अगर आपका cash चला गया य तो आपता assets अगर decrease करेगा तो क्या करेंगे आप? क्रेड करेंगे क्रेड करेंगे आपका तो मैं यहां पर क्या करूँगा जी मैं यहां क्या करूँगा ध्यान सुनना मैं आगे इसको change करूँगा मैं यहां पर क्या करूँगा कौन सा cash न तो मैं बोलूँगा कि cash account cash आपका जो है account AC for account हो गया short में हम full form भी लिख सकते हैं लेकिन AC short में account को बोलेंगे और आपने क्या बोला जी ये credit हो गया credit आपका, बोलो कितने से आपका one lakh से, one lakh से हो कई बात, हो गया अरे हमने machine purchase किया ये एक एक nursery class का मेरा बच्चा भी बता सकता है मतलब कोई भी बता सकता है क्यार अगर मान लो हमने machine purchase किया होगा और cash पे किया होगा तो हमारे पास क्या होगा जी machine आएगा, machine आएगा और क्योंकि cash पे कर दिया तो मेरे पास जो assets पड़ा हुआ था cash वो चला गया मेरे पास चला गया cash अब चला गया तो हमने क्या क्या जी आपका machine बढ़ गया और cash चला गया, बात समझ में आगई सर हां सर हां, तो मैंने क्या क्या ये आपको यहां पे दिखाया है machine debit हो गया और cash क्रेट यहां पे देखो increase decrease word है ना हमने हटा दिया हमें accounting में इसको क्या बोलना होता debit or credit, सर ऐसा क्यों होता बताऊंगा, थोड़ा सबर करो थोड़ा सबर करो, अब देखो ये जो चीज मैंने लिखा ना बच्चे, जो मैंने ये चीज लिखा ना, मैं इसको और भी एक, आब एक standard format देना चाहता हूँ, मैं इसको एक और भी standard format देना चाहता हूँ, देखो format क्या है, उस format को देखो कुछ ऐसे हम परजेन करेंगे, नजर यहां डालो, आपका चला बताओ, इसमें क्या बढ़ गया, machine, machine बढ़ गया, तो DR, मुझे, DR, short form यूज किया जाता है, डेविट का, आप सुनने मेरे बात, डेविट को हम short में क्या बोलेंगे, DR, और यह हमेशा होगा, हमेशा होगा, हैना, DR का असर, R तो कहीं आही दे रहा, डेविट में, R कहा है, छोड़ो ना, हम उसका पताएंगे, रिजन क्यों ऐसा होता है, लेकिन आज, दुनिया वाले आप से पूछ दे, कि आर आपने DR क्यों लिखा, DR क्या होता है, तो बोलना कि, डेविट का, आपका short form है, हमारे सर ने बताया है, तो, entry का बन गया, machine account, डेविटेड, machine हम उसके आगे create ने लिखते हैं, हम क्या करते हैं, नीचे में, क्योंकि आपका create जो होगा, वो नीचे, डेविट वाली बाते उपर लिखे जाएंगे, क्रेड वाली बाते नीचे लिखे जाएंगे, तो मैं क्या करूँगा, यहां पर कुस्टिंग हो रहा है और यह आपका अमाउंट कितना है जी वन लेक और यहां भी कितना हो गया आपका वन लेक अब प्लेश दिमाग में इफोर मताने देना और आप मुझे गुसा भी नहीं करना कि सरसारी बाते एक बार में क्यों नहीं समझा रहे हो क्यों बार बार आप च जो आपने डेविट किया तो हमने क्या बोल दिया ओमने में घजस्टे यह ही तुझे हैं यहां है अपका यहां पर जनरल थे ट्यार हो गया जन इसी को हम बोलते हैं जनल एंट्री एक लैंग्वेज है मुझे पता है कि आज ही लाइंग्वेज बड़ा टफ लग रहा होगा बड़ा नया लग रहा होगा लेकिन यह बच्चे का खेलोगा आज ही की क्लास में बताऊंगा आज देख लेना अभी से काउंट करो अगला आदा की बात है उपर में क्या लिखा जागा डेविट की बात है नीचे में क्या लिखा जागा क्रेट की बात है और टू लगने का मतलब क्या है जी तू का मतलब होता है एजूम्ड यह एजूम किया जाता है इसका मतलब क्या कि क्रेट आपका किया गया है तू का मतलब जो है और कैश हमारा कम हो रहा है कैस कम होना य setup केस्ट अपका इन है यही मैंने आपको दिखाया आपको समझाई सारी बाते इसी के इद गर्ष चलेंगी आज हम दो आइटम को फिपख रहे हैं आज रहा मैं something to two दिखाता हूँ example number two लिखना आगे कहता है firm ने firm purchase सारी बाते हम firm को लेके करेंगे firm purchase पहले यहां पर क्या machine था ना अब कहता है कि building purchase किया building purchase building for rupees five lakhs पांच लाक रुपे का आपने building purchase किया और कहता है कि and paid in cash and paid in cash और उसने पांच लाक रुपे cash में pay कर दी five lakhs की आपने building purchase की और वो सारा का सारा payment आपने cash में कर दिया बोलता बताओ आप इसकी entry कैसे pass करोगे मैं बचे entry pass करने के लिए वो दो नाम आपको ढूनना पड़ेगा जिसके वीच में transaction सो रहे हैं तो इस दो नाम में मुझे तो दिखा building आना और cash जाना और ये एक बात बताओ आपके घर में अगर दादी मा है ना दादी मा जो मतलब आप गलत नहीं मानना लेकिन अगर वो दादी मा जो पहले के जमानी के थोड़ी कम भी अगर पढ़ी लिकी हैं उनसे भी पूछ दो अगर आप उनसे भी पूछ दो कि जड़ा बताओ जी कि building purchase कि मेरे पापा ने business sorry building purchase कि मेरे पापा ने तो बताओ हमारे पास क्या आया घर में क्या आया building आया property आई हमारी assets आया और पापा ने क्या पे कर दिया cash पे कर दिया तो cash चला गया ये कौन सी बड़ी बात है अरे अरे आप छोड़ो ना मैं दादी मा की कहां बात करता हूं मेरा अभी छे मेने का बच्चा है उस छे मेने के बच्चे से आज मैंने सुबह में पूछा कि बताओ जड़ा कि मैंने आपके लिए toy लेकर आया खिलना खिलना था बोला कि toy लेकर आया जड़ा हमारे घर में क्या बढ़ा क्या घड़ गया वो बोला कि papa toy बढ़ गया toy यानी कि assets गर में आगया है ना खेले के मैरे बच्चा और कैश चला गया उसको भी बात पता है कि जब हम कोई समान लेंगे तो हमें पेमिंट करना पड़ेगा तो हमारे पास क्या हुआ जी बिल्डिंग आया और कैश चला गया बच्छे बताओ ना बताओ ना मैं पहले आपके सिंपल ल पांच लाक रुपे से बिल्डिंग बढ़ा है और बताओ बिजनिस से क्या चला गया क्या चला गया सर कैश चला गया तो आप यहां बोलें कि देखो जी हमारे बिजनिस में से कैश मैनस हो गया कैश मैनस हो गया मिरे बच्छे दोनों ही एसेट्स है दोनों ही एसेट्स है ल तो आप बताओ, जब परशेज किया तो आपके पास क्या आया, चौकलिट आया ना, और क्या चला गया, कैश चला गया, वही तो बाते कर रहे हैं, कि बिल्डिंग आया और कैश चला गया, मुझे बताओ, अगर मैं यहाँ पर अकाउंट इसको, यह तो हमारा हो गया, आपका स में बात करूं अगर मैं accounting language में तो जब बतो building का increase करना building का बढ़ना मतलब assets का बढ़ना आब बिल्डिंग अगर बढ़ेगा अगर assets बढ़ेगा तो क्या बोलोगे debit or credit sir assets का बढ़ना debit कहा जाएगा आप आप यह बात आप यह नहीं कहना है कि मैंने समझाया नहीं है अभी अभी हम समझेंगे आज mastery हो जाएगी बस slowly मेरे सब दिमाग लेके चलो please एक ही request है कि if और दिमाग में मताने दो आपका if और नहीं तो ठीक है मैं accounting language में आ रहा हूँ building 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 और हमेशा इस क्या के क्या लगाएंगे account AC मतलब account यह क्यों लिखा जाता बाद में बताऊंगा बताओ building account को आप क्या करोगे फिर debit करेंगे अभी accounting language में इस convert कर रहा हूँ debit or credit अच्छे बताओ cash account जो आपका है जिरा बताओ cash account जो है उसको क्या करोगे सर क्रेड करेंगे decrease हो रहा न यह दो को cash यानि की assets कम होगा तो क्या करेंगे क्रेड करेंगे आप तो cash account को हम क्या करेंगे जी क्रेड करेंगे ठीक है ना building का बढ़ना debit और खटना क्रेड यह तो हो गया मेरे बच्छे accounting language में इसको भी box में डाल दिया अब मुझे इसको जर्नल एंट्री में दिखाना है जर्नल एंट्री यह वह लैंग्वेज जो आप दुनिया से बोलोगे कल को बड़े हो जाने के बाद तो आप क्या बोलोगे जला पताओ पहले क्या लिखेंगे debit या क्रेट वाला पहले debit वाला जर्नल एंट्री में पहले वह नाम आते हैं जो debit में आते हैं तो जर्ना पताओ कौन सा debit में आ रहा है building account दोखो मैं क्या करूंगा building building account को और इसके आगे debit लिख दो क्या लिख सकता हूं लेकिन जेनरली हम लोग क्या लिखते हैं DR जहां भी DR दिख जाएगा किसी नाम क्या आगे बोलना कि इसका मतलब कि debit आप का हो रहा है तो building account debit हो गया अच्छा cash account को create करना है तो क्या मैं cash account CR create लिख दूँ क्या ना ना हम create वाले item को कैसे दिखाते जी जो भी create में नाम लिखना है उसके पहले हम यहां पर to लिखते हैं जो भी नाम आपको create में लिखना है उसके आगे to लिखते हैं और फिर इस नाम को to cash account यह language है सर इतना तेड लेंग्विज पता है Hindi English तो फर सर इसकी क्या requirement है requirement है बच्चे अभी तो आप सीख रहे हैं और याद करो आप जो कखा गागा ABCD आपने बच्चमन में सीखा तो कितनी सारी गलतियां आपने की थी करने तो आज भी गलती हो जानों जितनी गलती होती है रोकूंगा नहीं ना म परिशान हुए थे यहां परिशानी थोड़ी कम रगी थोड़ी कम लगी क्योंकि अब हमें थोड़ा सा नोलेज हो चुका है यह हमारा जेनल लैंग्वेज है English में बोलना यह हमारा accounting लैंग्वेज है जहां पर हम डेविड क्रेट की बात करते हैं और accounting के language को general entry में कैसे शुरू करतूंगा और एक बात और देखो जड़ा एक बार और देखो डिसेंसी कितनी अच्छी लग रही है कि जहां से building account शुरू किया ना हमने two थोड़ा सा हट के शुरू किया यहां से आप यहां से भी कर सकते हो लेकिन अच्छा होता थोड़ा सा gap तो यहां पर और यहा दोगे तो अच्छा लगेगा examiner को की बच्चा और समझधार है accounting is an art accounting एक कला है मैंने पिछली class वे जिकर किया था कलाकारी जितने अच्छी तरीके से दिखाओगे उतना मज़ा आएगा आप जानतों मेरी कलाकारी में हंडेटिंग मेरी कितनी अच्छी है मैं कितनी अच्छ तरीके से लड़के कची तर बनाता हूँ तो वो कलाकारी जो है ना बच्छे आपको भी लेकर आने पड़ेंगे आए मैं अब तिसरे example में लेकर आता हूँ आज तो मैं बहुत simple simple बाते करूँगा धीरे धीरे मैं आपको और high level पर लेकर चलूँगा और बातों को बहुत मस् सिखेंगे आए आए जड़ा अब मैं आपको यहां पर दिखाता हूँ example number 3 example number 3 चलो हमने machine खरेद लिया हमने building भी खरेद लिया और क्या खरेदने का मन करता है फर हमें furniture purchase करने का मन करता है furniture आप उसको परचेज कर लेते हैं लिखो यहां पे firm firm purchased firm ने purchase किया आपका furniture firm purchased furniture कहता है कि आपका four four रुपेज मान लो three lakhs तीन लाक रुपे में और कहता है कि paid in cash and and कहता है कि paid in cash हमने क्या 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 है cash में payment किया है cash में तो मुझे बताओ ना मुझे बताओ जड़ा कि अगर मैं इसमें चेक करूँ वो दो नाम जो हमारे transaction में आ रहे हूं कौन-कौन से नाम है तो क्या बताएंगे सर एक नाम यहां पर furniture है और एक नाम क्या है cash आपका है जड़ा बताओ जड़ा जड़ा बताओ मुझे कि अगर म हम बात करते हैं यानि कि हम अपने और आपके language अभी तक हम जानते हैं तो बताओ firm ने furniture purchase किया तो furniture बढ़ा की कम हो गया सर बढ़ गया तो आप क्या करोगे plus यानि कि increase दिखाओगे furniture में होते वे furniture में आपका increase होते वे दिखाएंगे कितने से आपका three lakhs है तीन लाक रुपे अपने cash में पे किया है तो आप जड़ा बताओ cash में पे किया तो cash आया की चला गया सर चला गया मैनस कीजिए cash आपका यहां पे cash चला गया कितना अपने बच्छे three lakhs का amount आपका तो three lakhs का furniture आया है furniture हमारा क्या होता है जी assets होता है cash हमारा क्या होता है वो भी assets होता है बट एक assets बढ़ रहा है दुसरा हमारा कम हो रहा है एक बढ़ रहा है दुसरा कम हो रहा है तो अब हमें यह आपका निकल क्या जी general language जड़ा बताओ अगर मैं आपसे बात करूं accounting language का अगर मैं आपसे increase decrease के पूछू कि जो बताओ accounting language में कैसे बोर होगे तो furniture का बढ़ना प्रवाचא है आब बताओ assets है बढ़ना हम क्या करेंगे debit करेंगे तो हम बोलेगे कि आपका यहां पे क्या बोला जाएगा जी आपका जो furniture है जो furniture है जरा बताओ इस furniture को हम क्या करेंगे आपका debit करेंगे देविट करेंगे ठीक है न और हाँ furniture का आगे हम क्या लगा दे अकाउंट अकाउंट क्यों लगाते है रिजन आगे बताऊंगा और cash आपका कम हो रहा है तो ज़रा बताऊ cash account अगर कम होगा तो हम क्या बोलेंगे create आपका क्योंकि आप जानते हैं कोई भी assets बढ़ना debit और घटना create होगा, furniture बढ़ रहा है तो हम debit करेंगे, cash कम हो रहा है तो हम create करेंगे आपका, यह हमारा accounting language आपका होगया, accounting language आपका होगया यह हमारा general language था यह हमारा accounting, अब मैं इस accounting language को किसी में दिखा रहा हूँ general entry में general entry में बताओ कैसे करेंगे, यह देखो यह देखो furniture account debit करना है तो हम लोग ने पहले debit वाली बाते लिखनी है तो आपने क्या क्या furniture account को आपने यहाँ पे क्या लिख दिया, DR यानी कि और और जला बताओ, आपने कितने का furniture purchase किया, 3 lakhs का तो 3 lakhs से यह entry आजाएगी 3 lakhs से furniture आपका debit हो गया मेरे बच्चे, cash हमारा credit करना है, तो हम जब कोई भी चीज यो credit करना होता है, उस नाम कहाँए, थोड़ा से इधर करते हुए, क्या लिखेंगे 2, cash ना, तो हमने क्या बोल दिया, 2 cash account 2 cash account, हाँ, account लिखेंगा हम यहाँ पर 2 cash account, और कितना जी, 3 lakhs सो भाविक सी बात है, अगर 3 lakhs रुपिज आपके पास furniture के आए हैं, तो 3 lakhs cash गए भी तो हैं, तो आपका क्या होगा, जी, ये आपका बढ़ा, ये कम होगया, financial account, debited, debited मतलब की आपका होगया, जी, increase करना, और cash account, आपका created, हम जो create में करना है, उसके आगे create लिखने के बजाए, क्या लिखते हैं, 2, तो 2 cash account, entry complete होगी, बता ये कौन सी बड़ी बात है, क्यों मेरे बच्ची बात नहीं समझ पाएंगे, मुझे तो लिखता कि कोई ऐसी बात है, जो आपको नहीं समझ में आएगा, कुछ भी आपके पास बढ़ गया, कोई भी assets, तो मेरे बच्चे कोई भी assets अगर आपके पास कर सकते क्या, अरे अगर मुझे furniture परशेज करना है, अगर मुझे building परशेज करना है, अगर मुझे क्या बोलते हैं, आपका equipment परशेज करना है, plant परशेज करना है, कुछ भी business में परशेज करना है, हम payment cash में भी तो कर सकते हैं, और जो तो सुनो आपका example number four कहता है कि फॉर्म पर्शेज्ट फॉर्म ने पर्शेज्ट किया यहां पर कहता है आपका मानलो equipment equipment मेरे बच्छे यह भी हमारा assets होता है जी equipment है जो business में यूज किया जाएंगे तो फॉर्म ने पर्शेज्ट किया equipment कहता है कि four rupees मानलो two lakhs rupees दो लाक रुपे का और कहता है कि and and paid and paid कहता है कि paid through bank paid through through bank वो bank से कह रहा है कि आपने payment कर दिया कोई बात नहीं आप मैं समझ चुका हूँ कि मुझे बताने के requirement नहीं है मेरे पहले यह बात आप समझ चुके हैं कि अगर फॉर्म ने अगर फॉर्म ने equipment purchase किया तो चला बताओ फॉर्म के पास क्या पढ़ गया आपका equipment बढ़ गया यह यह आपका normal language है simple language equipment बढ़ गया कितने से बढ़ गया two lakhs है आपका और चला बताओ अगर payment हमने bank से किया तो बताओ पैसा जो हमारे हाथ में है वो कम हो गया या फिर जो bank में पैसा पढ़ा है वो कम हो गया बोलो ना अगर पापा आपके bank से चेक से कोई payment करते हैं तो पापा के घर में जो पैसा है वो कम हो जाता है या फिर जो बैंक में पैसा वो कम हो जाता है सर्फ बैंक कम हो जाता है यानि कि मेरे बचे इस पार जो आपका decrease करना है वो क्या decrease करना है बैंक में रखावा पैसा कितने से कम हो गया टूलेक्स है आपका equipment आपका बढ़ गया और बैंक कम हो गया आप मुझे बताओ अगर मैं इसी बात को accounting language में दिखाओं अगर मैं इसी बात को accounting language में बोलने की कोशिश करूं अभी language बोलना सीख रहे हैं तो equipment बढ़ रहा है दिखो ना दिखो ना नहीं क्या है इसको debit करना होगा और और बैंक मीरा क्या होगा है तो कि बेंक है जो मैं क्या करना होगा कुए दुनिया का कोई बीर फेसेट्स जो आपके पास है अगर बढ़ेगा तो डेविट और घटना क्रेड करना है कुछ भी हो कोई विवीर सैट्स आपका हुआ अब मुझे इसको general entry में convert करना है मुझे इसको general entry में convert करना है मुझे बताओ मैं क्या करूँगा जिसको पहले debit करना है उसको लिखो तो हमने लिखा यहां पे equipment equipment account DR DR का मतलब क्या? Debited हमें debit करना है and थोड़ा नीचे छोड़ते भी जगा to क्रेड किस्व करना है bank को न तो to bank account और हर एक नाम के आगे में हम account क्यो लगाते है इसका region अभी मैंने आपको नहीं बताया है आगे समझाओंगा बस आप इस entry को करके दिखा दो आपका entry हो गया मेरे बच्चे equipment account debited to bank account entry complete आपका बात समझ रो न ऐसा तो नहीं मैं चिलाए जा रहा हूँ मेरा गला खराब हो चुका बच्चे सब कुछ गले का खतम हो चुका है लेकिन फिर भी मैं चाहता हूँ कि आपको accounting सिखा दो मेरे जाने के बाद कम सकम लोग तो हो जो accounting को आगे बढ़ाएंगे तो उसी process में मैंने क्या क्या आपको समझाया कि जो बढ़ेगा आप उसको debit करो घटना क्रेट करो तो आपने equipment को debit किया and two bank count two lakhs rupees entry हमारी complete होगे बात समझ मारेए तो this is the way to pass the entry हमने ये entry आपको दिखाया चौथा point हमने आपको कराया आउना हम पांचवे point में आपको लेकर आते हैं और इसको मैं यहां से हटाते हैं लिखी जड़ा यहां पे पांचवे point में हम आते हैं आपका लिखी मेरे साथ यहां पे fifth point के अंदर में आप entry करेंगे fifth point के अंदर में entry करेंगा आप यहां पे लिखी मेरे साथ यहां पे एक्जामपल नम्बर फाइफ आपका पांच पाइग्जामपल आपका लिखेंगे पांच पाइग्जामपल अब बताओ मुझे ना आप थोड़ा और सोचने का मन कर रहा है मुझे पता नहीं क्यों मन कर रहा है बह citoyно पांच बहुत सारी बात है सोचने का और एक यही बार क्यों सोच अब काогए ऐसा नहीं हो सकता क्या अरे मैंने एसी पर स्चेजड किया सुनना मेरी बात और आप मेरी आंखों में आँख देख के बात करो बात है आपको मेरी आँखों में आख शेर जो होता है शेर वो आँखों में देखके बात करता है अगर आप लड़के हैं तो शेर लड़की तो शेर नहीं लेकिन आँखों में देखके बात करनी है मेरे साथ आप मेरी बात सुनो ऐसा भी तो हो सकता कि मैंने मतलब बिजने से एक AC परचेज किया 50,000 का था बच्चे 50,000 का एसी था जब मैं 50,000 का AC परचेज किया और गया मैं बैंक के शोरों में पेमेंट करने के लिए तो मेरे पास जो कैश थे न बच्चे उसे 20,000 रुपे थे AC कितने का है 50,000 का बड़ कैश कितना है 20,000 तो 50,000 में अगर 20,000 मैंने कैश में पेमेंट कर दिया तो बताओ जब रहा बाकी 30,000 का पेमेंट मैंने कैसे किया होगा चेक में अरे मैं बता रहा हूं मुझे पता है न AC परशेज किया है 50,000 का AC लेकर आया 50,000 का AC मेरे पास आया उस 50,000 में से 20,000 मैंने कैश में पे कर दिया 20,000 पेड इन कैश and 30,000 मैंने बैंक से पे कर दिया चेक से पेमेंट कर दिया देखो मैं उसको कैसे बोलूँगा आप जड़ा पांच बा लिखेंगे फर्म परशेज्ट फर्म ने परशेज किया AC for रुपेज 50,000 and paid पेड रुपेज 20,000 20,000 in cash and and रुपेज 30,000 रुपेज 30,000 by check चेक का मतलब कि बैंक से पेमेंट करना होता है चेक से पेमेंट का इसका मतलब क्या जी हमने बैंक से पे कर दिया जिसको हमने चेक दिया होगा वो चेक थोड़े खा जाएगा वो तो check लेकर मेरे bank में जाएगा, वो bank से पैसा निकालेगा, तो मतलब bank से पैसा चला गया, मिने बच्छे अब हमें यहाँ पर समझना है, कि अगर मैं आपको यहाँ पर general language की बात करूँ, general language यह मुझे बताओ आपका, आपके language में, कि आपके business में क्या बढ़ा क्या चला गय है, तो मुझे बच्छे, AC जो आपका है न, AC जो है, वो आपका यहाँ पर आपने कहा कि increase कर गया, AC आपका increase कर गया, कितने से 50,000 से, आप general language में कैसे बोलोगे, फरक नहीं पड़ता, AC इंक्रीज कर गया, पचास ज़र पे, AC इंक्रीज बढ़ गया, आपको जो बोलना मुड से, 20,000, और देखो न, चेक यानि कि बैंक से भी पैसा आपका कम हुआ है, बैंक से भी decrease किया, आपका यहाँ पर कितना जी, 30,000, इस पर तीन नाम आगे, नाम कितने भी आए, क्या फरक पड़ता है, नाम कितने भी क्या फरक पड़ते हैं, आपको तो concept पे समझ देना, और हा आपने 50,000 का purchase किया, 50,000 का machine आपके पास आया मरे बच्चे, लेकिन आपने जब payment किया, तो 20,000 जो payment है, आपने cash में कर दिया, और 30,000 आपका bank से, तो increase machine में 50 हुआ, cash decrease कर गया 20 से, और bank में जो पैसा वो भी 30 से decrease कर गया, यह हमारा general language है, आप मुझे बता इस general language को, अगर मैं accounting में convert करूं, accounting language का मतलब मैं सभी यह कहना चाहता हूं, कि जहां पे मैं increase decrease को debit credit कहूंगा, बता, AC आपका क्या है, sir, assets है, तो बता, AC जो आपका है, sorry, AC जो आपका है, AC जो है, वो increase कर रहा है, तो बता, आप क्या बोलोगे, debit हो गया, AC क्या बोलेंगे, debit करेंगे, debit हो गया, कित decrease करना, यानि कि assets कमोना क्या किया जागा, credit, तो हम बोलेंगे, cash जो हमारा है, वो हमने क्या करना है, यहाँ पे credit करना है, cash decrease कर गया, यानि कि account से क्या बोलेंगे, credit कर गया, कितने से आपका, 20,000, 20,000, में बचे, bank भी तो decrease कर गया, तो आप कहेंगे, कि bank जो है, bank जो है, वो भ जितने एसेट्स कम हो जाएंगे सबको क्रेड करूंगा और जितने वड़ जाएंगे सबको डेविट करूंगा यही तो सिंपल सी बात है पता निसमें कौन सी बात है कि आप इतने 11 क्लास में आने के बाद इस बात को आपको शिखाया जा रहा है मैं मैं अगर अकाउंस का आव जड़ा accounting language को अब मैं convert कर रहा हूँ journal entry में मैं convert करना हूँ journal entry में सुनो जड़ा सुनो जड़ा बताओ क्या बढ़ गे आपका क्या बढ़ रहा है AC बढ़ रहा है debit करना हमने तो पर बच्छे हम क्या करेंगे AC account लगा देना साथ में क्यों बाद में बताऊंगा और DR for debit आपका सर कोई format है कि है format मैं आगे बात करूँगा फिलाल आप ऐसे लिखो आप बताओ 50,000 यहां पर लिखा आपने 50,000 याद है जब आप छोटे बच्चे थे तो handwriting आपकी पहले गंदी थी फिर गंदी गंदी आपने लिखते लिखते ऐसे करो ऐसे करो फिर साब साब लिखने शुरू किया अब अच्छी handwriting हो चुकी है तो अभी हम गंदे तरीके से लिख रहे हैं हाँ बात आपने गंदे तरीके से भी जो पच्चमन लिखा था ठीकी था बट handwriting थोड़ी गंदी थी तो वही समझो कि अभी हम handwriting में ध्यार नहीं दे रहे हैं अभी तो हम बस बाते समझ रहे हैं कि sentence बनता कैसे है तो हमने क्या कहा जी AC account आपने डेविड कर दिया AC account डेविड और देखो ना हमें cash को credit करना है bank को भी credit करना है तो जिसको भी credit करना है थ के आगे क्या लगाएंगे 2 और क्या बोलेंगे जी 2 cash cash account कितने से 20,000 20,000 cash कितना कम हो गया 20 फिर आपको यहीं बोलना है 2 और क्या कम हो गया bank जितने भी नाम आपको credit में लिखने है उन नाम के आगे में 2 लगाना है अगर हम general entry pass करें तो और ज़रा बताओ bank कितने से कम हो गया 30,000 30,000 लोग entry हो गया 50 और यह पता है dual entry का मतलब कहा जाएगा dual aspect यहनि कि debit और credit आपका हमेशा बराबर होगा कहेंगे दुनिया वाले कि देखो जी debit और credit बराबर होगा यह प्रतेश है यह प्रूफ भी क्या हमेशा आपका debit में जितना entry आएगा उतना credit में भी आएगा यह क अपने machine भी ले लिया और building भी ले लिया कुछ दिया नहीं ऐसा थोड़े होगा कुछ आएगा तो कुछ जाएगा तो आना जो हुआ जो हमारे assets का आना होगा हम उसको debit करेंगे increase करना और जाना credit करेंगे करो ना दोना मुझे जितनी entry देना है जितने नाम लिखने मैं आपको दिखाऊंगा दूसरे बतों से मैं आपको कैसे अलग करूँगा जब कोई entry में पांचे नाम आ जाते ना तो बच्चे परशान की पता नहीं क्या हो गया लग रहा कि कौन सा संकट उनके अंदर आ गया है लेकिन आपके पास मैं प्रूफ करूँगा कि जब पांचे नाम जाएगा ठीक है ना सर मशीन हमने मालो लिया क्रेट पे तो वाद की बात है अभी हम क्रेट की बात ही नहीं कर रहे हैं मैंने कहा ना अभी मैं सिखा रहा हूं आपको आप दिमाग में इफ और नहीं आने देंगे तो फिर क्यो फालतू में बाते आप बोलते हैं क्यो बोलते बशुनते च्छलो मैं क्या बता रहा हुँ, यह मैंने आपको यहां पे नाम दे दिया, यह एंटेकंप, six में आता हुँ, six में आपका, यहां पे और, कुछ और बताओ, मैं आपके साथ लेखू, कुछ और बताओ, बोलो कोई नाम और आपका, एक चीज़ और कहते हैं जी, ए बिजनेस का कैश कम हो जाएगा लेकिन बैंक में पैसा बढ़ जाएगा देखो ना मैं लिख रहा हूं यहां पर लिखना कहता कि cash deposited into bank कहता कि cash जो है ना आपने क्या-क्या बैंक में जमा कर दिया और कहता है रुपिज मान लो 20,000 20,000 रुपिज जो है बैंक में जमा कर दिया हम सीख रहे है लाइंग्वेज बचे जनल एंट्री पहला काम कैसे बनता ह दो बताओ cash को अगर हमने bank में जमा कर दिया आपका littla बढ़ गया यहां पर आपका जो पेसे लिखेंगे मैं सा आप से उससे दिमाग का बैठे गा जेनल लेंगंवेजि में क्या होगा? बैंक इंक्रीज गए गया बैंक में die जो पैसा है बैंक आपका इंक्रीज कर गया बताओ बैंक कितने से नीक्रीज कर गया ₹22 sett थाउजने से, बीस जा रुपे से, और मुझे अब कैश कम हो गया, कैश जो बिजनिस पे पड़ा हुआ था, वो आपका डिक्रेज कर गया, कितने से आपका ट्वंडी थाउजने से, आप नहीं समझे क्या, नहीं समझे क्या, ऐसे समझ लो, एक दुकान वाला, एक राशन वाल जो आपका गुल्लक में पैसा रखा है मरे बच्चे, वो गुल्लक से पैसा निकाल कर बैंक में जमा कर देता है, तो गुल्लक का पैसा तो कम हो गया, कैश उसके पास कम हो जाएगा, और बैंक में चला गया तो बैंक बढ़ गया, बैंक बढ़ गया आपका, तो बैंक इंक् यानि कि एसेट्स का बढ़ना डेविट क्या जाएगा बैंक को हमें क्या करना है यह बाते लिखो मुझे पता आपको बोरिंग लग रहा क्योंकि आप सीधे एंट्री पास करना चाहते हो लेकिन अभी आपको समझना है आपको मेरे साथ ऐसे लिखने ही लिखने है बैंक आपक करेंगे तो हम क्या बोलेंगे जी बैंक बढ़ रहा है मेरे बच्चे तो बैंक अकाउंट को हम यहां पर डेविट करेंगे बोली कितने से आपका 20,000 से 20,000 से बैंक को डेविट करेंगे और कैश को क्रेट करना है तो जिसको क्रेट करना है उसके नाम के आगे हम तू लगात लेकिन आज तो बस आपको language को सिखना जैसे मैं बता रहा हूँ bank to cash account, please copy कर लो आप बैंक आपका बढ़ गया और cash कम हो गया है ना बचे, debit में आने का मतलब क्या हो गया, bank आपका यहाँ पर increase कर गया, और cash credit का मतलब क्या, decrease हो गया, है ना simple language है, assets और expense में कुछ भी बढ़ गया कुछ भी बढ़ गया तो आप बोलना कि हम डेविड करेंगे, और घड़ गया तो क्या बोलेंगे credit करेंगे आपका ठीक है सरे, सरे बावत हो, यह तो हुआ cash bank में जमा किया, मान लो bank से पैसा निकाला फिर क्या होगा, bank से पैसा निकाल कर, गुल्लक में रख दिया अभी तो गुल्लक का पैसा, तीजोरी का पैसा अपने bank में जमा किया, लेकिन जो bank में पैसा वो निकाल के, अगर हमने गुल्लक में रखा तो फिर क्या होगा six, seven लिख दो यहाँ पे, example number seven यहाँ पे, example number seven लिखना, cash with drone, cash with drone, with drone का मतलब निकालना cash with drone from bank, हमने bank से cash निकाला है, कितना जी, मान लो 40,000 मुझे, bank से हमने cash निकाला, बताओ ना, अगर bank से cash निकाला तो जड़ा बताओ, आप लिखना, हम तो कुछ कम करेंगे, general language जी जड़ा बताओ, कि आपका, यहाँ देखना cash निकाला bank से, तो क्या बढ़ गया, सरक cash बढ़ गया cash हमारा क्या हो रहा है, यहाँ पे increase कर रहा है, cash हमारा increase कर रहा है, कितने से 40,000 से, और क्योंकि bank से पैसा निकाला है आपने, तो मुझे बेंक जो आपका है ना, bank जो आपका है, वू क्या हो जाएगा, decrease कर जाएगा, कितने से? 40,000 से, है ना, अगर मैंने cash निकाला 40,000, तो bank हमारा 40 से कम हो जाएगा, cash increase किया, तो हम cash को क्या करेंगे, david करेंगे, और bank decrease किया, तो bank को क्या करेंगे, create करेंगा आपको है न अब जड़ा बताओ इसी को अगर मैं अब मैं यह बाते अब escape करूँगा अब मैं सिधे यह जो हमारा था जी यह हमारा लिख दो मैं क्या यह हमारा था general language लिख दो आप यहां पर general language में increase decrease हम बोलते है और अगर इसी को मैं इसी को मैं अगर मैं general entry में convert करूँ general entry में convert करो तो बताओ जोड़ा हमें cash को increase करना है मतलब बढ़ाना है तो क्या लेखेंगे cash account debited cash को increase करना है मेरे बच्चे cash को debit कीजे कितने से आपका 40,000 40,000 और bank आपका decrease कर रहा है bank आपका decrease कर रहा है तो आप क्या करेंगे bank यानि कि assets का कम होना create किया जाएगा to bank account कितना 40,000 low हो गई बाते तो cash account को debit किया bank कम हो गया entry complete होगी मुझे तो नहीं लगता कि इसमे कोई परशानी है आप इसमे कोई भी बच्चा इसमे परशान हो रहा है या होगा ऐसा स्वाल ही भी बनता हमने आज कुछ भी नहीं पढ़ाया मेरे बच्चे आज हमने कुछ भी नहीं पढ़ाया मैं सिर्फ आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ सिर्फ ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ वो जो पता नहीं क्या क्या करते हैं, वो अननेसरी परशान होते हैं, हमने तो सिर्फ ये कहा कि आप सिर्फ पांच वर्ड पे कमांड कर लो, सिर्फ पांच वर्ड, assets, capital, liability, expense and income, ये पांच वर्ड पे कमांड और double entry का exact meaning क्या होता वो समझ लो, तो believe करो आपका accounts इतना simple हो जाएगा कि आप अगर English का, Hindi का, Economics का, Maths का भी paper देने जाओगे तो आप accounts ही solve करके आओगे ऐसा accounts बन जाएगा तो आप मैंने इसलिए कहा कि आप दुनिया की बात नहीं मानना मैं बिल्कुल सच बोला बचे आपको proper तरीके से guide कर रहा हूँ मैं कोई गलत चीज़े आपको नहीं सिखा रहा है आपको मैं बताऊंगा ये जो चीज़े आपको जो बता रहे रहा कि acid sixpence का बढ़ना, डेविड घटना क्रेट होगा हम इसको बोलते हो modern approach modern approach और modern approach में एक ही बात याद एकना assets हो चाहे expense हो कोई भी चीज़ अगर बढ़ेगा तो debit करूँगा और घटना क्रेट करूँगा कोई भी नाम हो आज मैंने अभी तक क्या क्या आपको assets के बारे बताया मरे बच्चे, assets के बारे बताया दोनों के बारे में believe करो इस वार आज की class में जितना आपको मज़ा आया होगा वो कुछ भी नहीं है वो तो बक्वास class थी life में सबसे बक्वास class यह है मज़ा तब आएगा जब थोड़े हम बड़े हो जाएंगे हम अगली class में मिलेंगे और इसके आगे concept को समझेंगे चलिए आज की class हम यहीं रोकते हैं अगली class में आने का wait करते हैं तब तक आपको सभी बच्चों को बच्चे bye bye tata, bye bye tata, bye bye tata thank you जी, thank you बच्चो